गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं UPSC परीक्षा ONLINE क्लासेस में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं 19 मई 2021 के CURRENT AFFAIR के क्वेश्चंस को। और डेली आपको ये वीडियो मेरे चैनल पर सुबह सात बजे मिल जाता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि देखिए सुबह सात बजे आपको मैं CURRENT AFFAIR के साथ साथ वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होते हैं उन सबका एनालिसिस होता है। और ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये आपको एमसीक्यू फॉर्मेट में मिलते हैं और पूरी वीडियो आपका हिंदी में रहता है, ठीक है, जिसमें आपको बहुत ही डिटेल से एक एक क्वेश्चन को समझाया जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आए आपको। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन की, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के। पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे यहाँ पर, किसके द्वारा गारंटी वेल्थ प्लस जीवन बीमा योजना को लॉन्च करने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पर देखिए आपके चार ऑप्शन हैं, इन चारों ऑप्शन में से जो भी आंसर आपको आता है उसको कमेंट करके जरूर बताइएगा। सबसे पहला ऑप्शन है कोटक महिंद्रा बैंक, दूसरा है महिंद्रा एंड महिंद्रा, तीसरा है मैक्स लाइफ इंश्योरेंस और चौथा ऑप्शन है एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस। तो यहाँ पर ये चार आपके ऑप्शन हैं और इन चारों में से एक आंसर आपका सही है। और देखिए इसका आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, यहाँ पर पहला सॉरी चौथा वाला आंसर है यहाँ पर एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस। और यहाँ पर गारंटी वेल्थ प्लस जीवन बीमा योजना यहाँ पर लॉन्च की गई है। और यहाँ पर देखिए क्या होता है, सबसे मेन बात, सबसे पहले देखिए हम बात कर रहे हैं यहाँ पर एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस की, तो थोड़ा सा मैं एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस के बारे में आपको बताता हूँ और फिर इस बीमा योजना के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले देखिए एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस की अगर मैं बात करूँ, इसके जो सीईओ हैं इनका नाम है क्षितिज जैन और मुख्यालय इसका पड़ता है बेंगलुरु में। स्थापना इसकी हुई थी सन 2001 में और ब्रांड एम्बेसडर जो एक्सिड बैंक है हमारा, जो एक्सिड लाइफ इंश्योरेंस है, इसके जो ब्रांड एम्बेसडर है वो है भारतीय टीम के पूर्व कप्तान एम एस धोनी। यह एक गैर लिंक्ड, गैर भाग लेने वाली व्यक्तिगत बीमा बचत योजना है। जो हम बात कर रहे हैं इस योजना के बारे में, तो ये जो लॉन्च की गई है ये क्या है, गैर लिंक्ड है और गैर भाग लेने वाली व्यक्तिगत जीवन बीमा बचत योजना है। और एक तरीके से इसमें रिफंड मिलता है, ठीक है। जब आप मतलब क्या करेंगे, जो लाइफ इंश्योरेंस है, मतलब इसमें आपको जब समय हो जाएगा उसके बाद इसमें क्या करेगा, आपको गारंटी रिटर्न मिलेगा इसमें। इस तरीके की ये योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, हिट कोविड ऐप किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये आपका पहला ऑप्शन है बिहार, दूसरा ऑप्शन है उत्तराखंड, तीसरा ऑप्शन है झारखंड और चौथा ऑप्शन है पंजाब। इनमें से एक आंसर आपका बिल्कुल राइट है और यहाँ पर जो राइट आंसर है वो आपका बिहार है।
यहाँ पर देखिए बात कर रहे हैं हम बिहार की, ठीक है, बिहार आपका राइट आंसर है। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो मैं आपको इस योजना के बारे में बता देता हूँ कि देखिए हिट का जो पूरा नाम है वो रखा गया है होम आइसोलेशन ट्रैकिंग, ठीक है। जैसे कि आपको इस हिट के फुल फॉर्म से ही पता चल रहा होगा, होम आइसोलेशन ट्रैकिंग, तो यानी कि ये कोविड से रिलेटेड ये योजना है। और यहाँ पर कोविड नाइन्टीन, ठीक है, रोगियों को नियमित निगरानी करने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया है, ठीक है। और ऐप पर डाटा जिला स्तर पर निगरानी रखा जाएगा, मतलब जो भी डाटा है कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स का जो भी डाटा है उसको जिला स्तर पर यहाँ पर निगरानी के तौर पर रखा जाएगा। बिहार की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बिहार की, बिहार के सीएम कौन है? श्री नीतीश कुमार, ठीक है, याद रखिएगा नीतीश कुमार, मैंने लिखा नहीं है आज और भूल गया था मैं, ठीक है, नीतीश कुमार। यहाँ पर अब बात करें राज्यपाल की तो कौन है? फागू चौहान। फागू चौहान यहाँ पर कौन है? बिहार के राज्यपाल हैं, ठीक है। बाकी बातें हम बाद में करेंगे, ठीक है, बिहार के बारे में। जैसे इसकी लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा सीटें याद रखिएगा चालीस, सोलह, दो सौ तैंतालीस हैं। बिहार में कुल अड़तीस जिले हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो उच्च न्यायालय लगता है वो पटना उच्च न्यायालय है, ठीक है। और 26 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी बिहार की, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। सभी मैंने बताया आपको बिहार के बारे में, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, किस राज्य द्वारा कोविड नाइन्टीन पर ड्यूटी पर मारे गए कर्मचारियों के परियोजना, परिजनों को नौकरी देने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पर किस राज्य के द्वारा ऐसा किया गया है? तो यहाँ पर देखिए आपके चार राज्य हैं, एक है दिल्ली, दूसरा मध्य प्रदेश, राजस्थान और केरल। यहाँ पर से इन चारों में से एक आंसर है आपका, और ऐसा किया है मध्य प्रदेश ने। तो यहाँ पर बी वाला आपका जो आंसर है बिल्कुल राइट है, ठीक है, बी वाला बिल्कुल राइट है। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर ऐसा किस योजना के तहत किया गया है। तो याद रखिएगा ये जो कदम था मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन अनुकंपा नियुक्ति योजना के तहत किया गया है। यहाँ पर परिजनों के एक नौकरी का प्रावधान किया गया है, ठीक है। और मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं इनके द्वारा ये घोषणा सत्रह मई को की गई थी, ठीक है, सत्रह मई को ये घोषणा की गई थी। अब मुख्यमंत्री की बात तो ये है, मध्य प्रदेश की बात तो ये, तो यहाँ पर याद रखिए मध्य प्रदेश की स्थापना कब हुई है? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। जो हम मध्य प्रदेश का वर्तमान स्वरूप देख रहे हैं वो सन दो हज़ार के बाद का है। और राजधानी मध्य प्रदेश की है भोपाल, ठीक है। मुख्यमंत्री का नाम है श्री शिवराज सिंह चौहान, श्री शिवराज सिंह चौहान। तो ये कौन है? मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के। और इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर राज्यपाल की, तो राज्यपाल है श्री आनंदी, श्रीमती आनंदीबेन पटेल, ठीक है। तो ये कौन है? उत्तर प्रदेश की भी मुख्यमंत्री हैं और मध्य प्रदेश की भी मुख्यमंत्री हैं। इसके बाद बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर हमारा, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कोविड नाइन्टीन के कारण अनाथ हुए बच्चों को 10 लाख रुपए की एफडी की घोषणा की है? तो काफ़ी अच्छी योजना है, ठीक है। और यहाँ पर चार ऑप्शन आपके हैं, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पर ये आपके चार ऑप्शन है और इसमें से जो आंसर है आपका ये है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने ये जो एफडी योजना है ये उन बच्चों के लिए की गई है जहाँ पर कोविड नाइन्टीन के कारण जो बच्चे अनाथ हो गए हैं। और काफ़ी विशेष बातें हैं यहाँ पर। देखिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ अगर आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश के आप मुख्यमंत्री याद रखिएगा, ठीक है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? जगन मोहन रेड्डी, याद रखिएगा, जगन मोहन रेड्डी, ये आंध्र प्रदेश के कौन है? मुख्यमंत्री। और राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। पच्चीस ग्यारह एक सौ छिहत्तर, ठीक है, पच्चीस लोकसभा में, ग्यारह राज्यसभा में, एक सौ छिहत्तर विधानसभा सीटें हैं, अट्ठावन यहाँ पर विधान परिषद की सीटें हैं। और उसके बाद बात करते हैं जिलों की, तो यहाँ पर जिलों में तेरह जिले हैं, ठीक है। और न्यायालय आप बता सकते हैं कमेंट करके, नहीं मैं ही बता दे रहा हूँ, आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय लगता है यहाँ पर। और तीन राजधानी है इसकी, अभी पिछले साल बनाई गई थी तीन राजधानी, एक आपकी करनूल है, विशाखापट्टनम है, ठीक है, और अमरावती। मैं लिखा नहीं है, मैं लिख दूंगा, ठीक है, किस दिन, और अगली वीडियो में आपको लिख के ही बताऊंगा, भूल गया था मैं लिखना। तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया इसका? आंध्र प्रदेश। अब थोड़ा सा बात करते हैं इस योजना के बारे में। सबसे पहले देखिए ये एक एफडी योजना है, ठीक है, फिक्स डिपॉजिट। और ये योजना बच्चों को 25 वर्ष का होने पर उनको ये जो 10 लाख रुपए का जो एफडी है ये मिल जाएगा। और यहाँ पर बच्चों के अभिभावक को हर महीने 5 से 6 प्रतिशत इसका ब्याज मिलेगा, ठीक है। और बच्चों में किसी भी प्रकार की दिक्कत के लिए यहाँ पर कई सारे सेंटर भी खोले गए हैं जिसमें बच्चों का पालन पोषण हो सकेगा ढंग से, तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अब बात करते हैं नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन की, किस देश के द्वारा विदेशी पाठ्यक्रम पर रोक लगा दी गई है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है आपके, ठीक है। तो एक ईरान हो गया, इसराइल है, यूएई और चौथा ऑप्शन है चीन। तो यहाँ पर आंसर आपका चीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ है कि चीन ने विदेशी पाठ्यक्रम पर रोक लगा दी, और जबकि हमने अभी कुछ समय पहले पढ़ा था कि जो आपका अरब है वहाँ पर रामायण और महाभारत को भी क्या करा गया है, पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। तो महा महाभारत और रामायण, तो ये भी याद रखिएगा, तो ये अच्छा है, ठीक है। और यहाँ पर चीन ने क्या कर दिया है, विदेशी पाठ्यक्रम, जो भी विदेशी पाठ्यक्रम है उस पर यहाँ पर रोक लगा दी है। बात करते हैं थोड़ा सा चीन की। अब देखिए चीन की अगर मैं बात करूँ तो चीन की स्टेट काउंसिल ने यहाँ पर, ठीक है, इनका नाम है किंडरगार्टन, किंडरगार्टन केजी क्लास से लेकर नौवीं कक्षा तक यहाँ पर ये रोक लगाई गई है। और ये नया कानून एक सितंबर 2021 से प्रभावी होगा, एक सितंबर 2021 से प्रभावी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छठा है दोस्तों, जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा किसके साथ एक समझौता हुआ है, ठीक है, जो ट्राइबल स्कूलों में डिजिटल परिवर्तन के लिए एक समझौता है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है आपके, एक माइक्रोसॉफ्ट है, बी है आपका गूगल, तीसरा आपका याहू है। तो इन तीनों में से आपका एक आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट आंसर हो जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट के साथ ये समझौता हुआ है। और बता सकते हैं आप कमेंट में कि माइक्रोसॉफ्ट जो है वो कंपनी किसकी है, ठीक है। आप इसको कमेंट करके बताइएगा, अभी काफ़ी चर्चा में रहते हैं व्यक्ति। बात करते हैं देखिए जनजातीय मामलों के मंत्री की, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो अर्जुन मुंडा जनजातीय मामलों के मंत्री हैं। यह समझौता एकलव्य मॉडल पर आधारित था और एकलव्य मॉडल के तहत 250 एकलव्य मॉडल विद्यालय इसमें शामिल किए गए हैं, जिनमें जो हमारे जो जनजातीय क्षेत्र उनका विकास किया जाना है, ठीक है। तो काफ़ी ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था हमारा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस स्थान पर डायनासोर से भी पुरानी जीवाश्म मछली जिसे विलुप्त माना गया था फिर से पाई गई है? तो देखिए मेडागास्कर है, ग्रीनलैंड है, फिलीपींस है, सेंटोरिनी। तो यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा मेडागास्कर। मेडागास्कर में पाई गई है। और मेडागास्कर की अगर मैं बात करूँ तो देखिए यहाँ पर पश्चिमी हिंद महासागर में मेडागास्कर तट पर ये जीवित पाई गई है मछली, और इससे पहले 1938 में एक बार ये पाई गई थी। कहाँ पर? 1938 में भी पाई गई थी और उसके बाद इसको विलुप्त मान लिया गया था। और बाद में अभी देखिए हाल ही में ये मछली देखने को मिली है। इसका नाम स्यूलेकेथ है, जो दक्षिण अफ्रीका के शार्क शिकारी समूह में आती है। तो देखिए शार्क मछलियों की एक प्रजाति से बिलोंग करती है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है यहाँ पर हमारा, ठीक है, लिखा है किसके द्वारा असम को 1236 करोड़ रुपए दिए गए हैं? तो देखिए I D B I, NABARD, A D B और आई बी आर डी। तो यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा नाबार्ड के द्वारा। नाबार्ड के द्वारा दिए गए। नाबार्ड की फुल फॉर्म होती है national agriculture board of rural and development bank, ठीक है। और हिंदी में इसको क्या बोलते थे? राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। ये इसकी क्या होती थी? फुल फॉर्म होती थी। इसका मुख्यालय पड़ता है मुंबई में, महाराष्ट्र में मुख्यालय पड़ता है इसका नाबार्ड का। और यहाँ पर अच्छा लिखा हुआ है देखिए यहाँ पर राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, और मुख्यालय इसका मुंबई महाराष्ट्र में पड़ता है। स्थापना इसकी हुई थी 12 जुलाई 1982 को। इसके वर्तमान में जो महानिदेशक है, प्रमुख महानिदेशक, इनका नाम है गोविंदा राजुलू चिंतला, ठीक है, गोविंदा राजुलू चिंतला। तो चिंताला आप याद कर सकते हैं सीधे सीधे, ठीक है, जी आर चिंताला, ऐसा करके याद कर सकते हैं। आपसे इतना ही पूछा जा सकता है क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पर, किसको अंतर्राष्ट्रीय अजय स्वर्ण पदक दिया गया? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है, इसमें से एक पहला है नरेंद्र मोदी, दूसरा है अमित शाह, तीसरा है रमेश पोखरियाल निशंक और चौथा ऑप्शन है रविशंकर। तो यहाँ पर देखिए सी वाला आपका आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल निशंक। रमेश पोखरियाल निशंक वर्तमान में दोस्तों शिक्षा मंत्री हैं, केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं। और सबसे मेन बात यह देखिए यहाँ पर इनको जो पुरस्कार दिया गया है इनके लेखन, सामाजिक और शानदार सार्वजनिक जीवन के लिए दिया गया है। यह निर्णय महर्षि संगठन के द्वारा इनके जो अध्यक्ष थे डॉक्टर टोनी नादेर, इनके नेतृत्व में विचार विमर्श के बाद यहाँ पर लिया गया। तो इनके एक संस्था बनाई गई थी और संस्था ने पूरा विचार विमर्श किया है कि किसको ये पुरस्कार दिया जाना चाहिए। तो यहाँ पर ये निर्णय निकला कि रमेश पोखरियाल निशंक, जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री, इनको ये पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो यहाँ पर याद रखिएगा रमेश पोखरियाल निशंक कौन है, वर्तमान में भारतीय सॉरी केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं। भारत के हाथ से किस देश में स्थित Farzad B gas field ONGC द्वारा जो खोजी गई थी हाथ से निकल गई, तो बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ यहाँ पर भारत को। और यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा आपका ईरान, ठीक है। तो चार ऑप्शन है, ठीक है, इसमें से आंसर आपका क्या हो जाएगा, ईरान आंसर हो जाएगा। ईरान द्वारा यहाँ पर एक स्थानीय कंपनी थी, उसको यहाँ पर इस क्षेत्र को विकसित करने के लिए जो अनुबंध है, एक कॉन्ट्रैक्ट है, वो किया गया है और उसके बाद ऐसा हुआ है। तो यहाँ पर भारत के हाथ से लगभग लगभग पूरी तरीके से फिसल चुकी है। बात करते हैं देखिए ईरान की। ईरान की अगर हम राजधानी की बात करें तो ईरान की राजधानी है तेहरान। और कौन है आगे पीएम कौन है, एर्दोगन, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा, एर्दोगन यहाँ पर कौन है, पीएम है। बात करते हैं दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट दिवस की, तो देखिए 16 मई को यहाँ पर सिक्किम राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया था और ये 1975 में भारत का 22वां राज्य बना था सिक्किम। विश्व एड्स वैक्सीन दिवस ये 18 मई को होता है, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस ये भी 18 मई को होता है। इसके जो विषय रखा गया था वो संग्रहालयों का भविष्य, पुनर्प्राप्ति और पुनर्कल्पना है, ये भी याद रखिएगा, विषय काफ़ी आते हैं एग्जाम में आपके, ठीक है। फिर उसके बाद है विश्व दूर संचार और दूर सम, सूचना समाज दिवस, ये 17 मई को होता है और इसका जो विषय था वो था आपका accelerating digital transformation in challenging times. तो ये आपके इम्पॉर्टेंट दिवस थे। इसके बाद बात करते हैं जो हमारे जो श्रद्धांजलि हैं, जो लोग मर गए हैं, ठीक है, अभी हाल फिलहाल में उनकी बात करते हैं। देखिए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं और इनका आ, क्या नाम है, ये वर्तमान में राज्यसभा सांसद थे, ठीक है, इनका नाम है राजीव सातव, इनका निधन हो गया, महाराष्ट्र के थे ये। बीसीसीआई रेफरी राजेंद्र सिंह जडेजा, ठीक है, इनका निधन हो गया और ये सौराष्ट्र के पूर्व तेज गेंदबाज थे। प्रसिद्ध गणितज्ञ हैं, इनका नाम है एम एस नरसिम्हन, ठीक है, इनका निधन हो गया है। और तमिल लेखक हैं, ठीक है, इनका नाम है के राजनारायण, इनका क्या हो गया है, हाल ही में निधन हो गया है। और ऊपर वाले जो दोनों हैं, ठीक है, ये देखिए ये कोविड नाइन्टीन से संक्रमित थे और ठीक होने के बाद इनका निधन हुआ है। और जो बीसीसीआई के रेफरी हैं राजेंद्र सिंह जडेजा, इनका जो निधन हुआ है वो कोविड नाइन्टीन के कारण हुआ है, ठीक है। तो ये याद रखने वाली बात है, ठीक है, सुरक्षित रहिए, घर में रहिए। बात करते हैं देखिए पुस्तक की, एक पुस्तक भी आज विमोचित हुई है जिसका नाम है Sikkim a history of intrigue and alliance, और इसको जो लिखा है वो लिखा गया है प्रीत मोहन सिंह मलिक के द्वारा, ठीक है। और ये इनकी बिल्कुल नई बुक है, इनने कई पहले भी बुकें लिखी हैं, मैंने इस वीडियो में नहीं लिखा है, आपको बताऊंगा किसी दिन क्वेश्चंस में, ठीक है।
और अब ये जो हमारा वीडियो था ये यहीं पर समाप्त होता है। आपको कल मिलेंगे ठीक सुबह सात बजे नए वीडियो के साथ, नए क्वेश्चंस के साथ, ठीक है। इसको यहीं पर रोकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। पीडीएफ अगर चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट कर दीजिए, आपको तुरंत पीडीएफ मिल जाएगी। और आज इतने रुकते हैं, और मैथ्स की और भी जो चैनल पे वीडियो अपलोड है उनको भी देखना नहीं भूलिएगा, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही, तब तक के मिलते हैं कल नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।